Hello everyone, ZN classes में आपका स्वागत है। आज हम टू ब्रोमोप्रोपेन से वन ब्रोमोप्रोपेन बनाएंगे। मीन्स आज हम पढ़ने वाले हैं inter conversion of organic compounds. तो आइए देखते हैं टू ब्रोमोप्रोपेन से वन ब्रोमोप्रोपेन कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले टू ब्रोमोप्रोपेन का फॉर्मूला लिख लेते हैं। प्रोपेन है यानी तीन कार्बन होंगे, तीन कार्बन में सेकंड नंबर पर ब्रोमीन लगा हुआ है, यानी C H three single bond C H और ऊपर लगा हुआ है ये ब्रोमीन और यहाँ पर सी एच थ्री। इसका नाम हो गया टू ब्रोमो प्रोपेन। इसकी अभिक्रिया सबसे पहले हम अल्कोहलिक के ओ एच के साथ में कराते हैं, जिससे कि C H three single bond C H double bond C H two यानी कि प्रोपीन प्राप्त होता है, प्रोपीन प्राप्त होता है, जिसकी अभिक्रिया एच बी आर के साथ में किसी परऑक्साइड की उपस्थिति में कराते हैं, तब C H three single bond C H two single bond C H two और बी आर मिलता है, जो कि वन ब्रोमो प्रोपेन है। आइए देखते हैं इसकी रिएक्शन मैकेनिज्म यानी क्रियाविधि किस तरीके से रिएक्शन हुई होगी। तो सबसे पहले टू ब्रोमोप्रोपेन को लिखा हमने, C H three single bond C H और ये ऊपर बी आर है, यहाँ पर सी एच थ्री, इसके अंदर हमने अल्कोहलिक के ओ एच डाल दिया, alcoholic K O H. Alcoholic K O H डालने पर ये जो के होगा वो बी आर के साथ में निकल जाएगा के बी आर के रूप में, जिसकी वजह से यहाँ पर सी एच थ्री और ये सी एच बचेगा, एक वैलेंसी फ्री हो जाएगी। दूसरी तरफ जो कि ओ एच लगा हुआ है के ओ एच में, ये ओ एच इस सी एच थ्री के एक एच के साथ में निकल जाएगा एच टू ओ के रूप में, मीन्स अब क्या हुआ, यहाँ से इस पोजीशन पर कोई चेंजेस नहीं हुआ, हमने इसको ऐसे ही लिख लिया सिंगल बॉन्ड। यहाँ से बी आर जो था वो के के साथ में रिलीज़ हुआ तो एक वैलेंसी हो गई फ्री, तो हमने सी एच जो पहले बॉन्ड बना हुआ था वो बना लिया। यहाँ से एक बॉन्ड फ्री हो चुका है, ध्यान रखना आप कि सी एच से एक बॉन्ड फ्री है। सी एच थ्री जो है वहाँ से एक एच जो है वो ओ एच के साथ में रिलीज़ हो चुका है, तो यहाँ पर भी एक वैलेंसी फ्री है और ये दोनों मिलकर डबल बॉन्ड बना लेंगे और यहाँ पर सी एच टू बचेगा। यहाँ पर हम इसको तोड़कर भी आपको दिखा सकते हैं कि किस तरीके से ये टूटा होगा। यहाँ पर ये वाला जो बॉन्ड है वो कुछ इस ओर टूटा होगा, जिसकी वजह से बी आर के ऊपर माइनस आ गया होगा और सी के ऊपर यहाँ पर प्लस आ गया होगा। यहाँ से जो डबल कार्बन के बीच में जो बॉन्ड है, कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में जो बॉन्ड है, वो एक बॉन्ड कुछ इस प्रकार से टूटा होगा, जिसकी वजह से कार्बन के ऊपर निगेटिव और एच के ऊपर पॉजिटिव आ गया होगा। और यहाँ से जो के ओ एच है, ये के और ओ एच के बीच में जो बॉन्ड है वो इस ओर के लिए टूटा होगा, यहाँ से माइनस और यहाँ से प्लस आ गया होगा। अब आप देखिए ये जो के के साथ में प्लस है ये सीधे बी आर के साथ बी आर माइनस होने की वजह से के बी आर के रूप में निकल जाएगा। और ये जो सी और एच है और यहाँ पर जो ये माइनस आया है इसके एच के टूटने की वजह से वो दोनों मिलकर एक बॉन्ड को क्रिएट कर लेंगे और ये जो एच प्लस है वो ओ एच के साथ सीधे जुड़कर एच टू के रूप में निकल जाएगा। नेक्स्ट हम क्या करते हैं, हमारा जब प्रोपीन बन चुका है फिर हमने इसकी अभिक्रिया एच बी आर के साथ में कराई और यहाँ पर उपस्थिति होनी चाहिए परऑक्साइड की। यहाँ पर क्या होगा, इसको देखिए, ये जो बॉन्ड है, यहाँ पर जो बॉन्ड आपको दिखाई दे रहा है, देखिए दो रूलिंग होती है। अगर एच बी आर अकेला होगा तब ये बॉन्ड इस ओर के लिए टूटेगा, ये कहलाता है मार्कोनिकॉफ नियम। अब परऑक्साइड पड़ा हुआ है यानी खराश नियम या परऑक्साइड नियम या एंटी मार्कोनिकॉफ रूल, तो इस वजह से ये जो डबल बॉन्ड है वो कुछ इस ओर के लिए टूटेगा और यहाँ टूटने की वजह से इसके ऊपर माइनस साइन आ जाएगा और इस ओर प्लस साइन आ जाएगा। यहाँ से एच और बी आर का जो बॉन्ड है यहाँ से ये बॉन्ड ब्रेक होगा और एच के ऊपर प्लस साइन और बी आर के ऊपर माइनस साइन आएगा। अब ये प्लस एच जो प्लस का है वो सीधे जाकर यहाँ पर पोजीशन पर जुड़ जाएगा, जिसकी वजह से जो प्रोडक्ट बनेगा हमारा वो क्या बनेगा, देखिए सी एच थ्री सेम रहेगा, सिंगल बॉन्ड सी एच पहले से प्रेजेंट था और ये एच जो होगा वहाँ जुड़ जाएगा। यहाँ पर एक के बजाय दो हाइड्रोजन हो गए, सिंगल बॉन्ड सेम रहेगा, सी एच टू सेम रहेगा और इसके जो ऊपर प्लस साइन की वजह से इस पर सीधे बी आर जुड़ेगा आकर, इसलिए यहाँ पर ये बी आर ऐड हो गया और इसी को हम वन ब्रोमोप्रोपेन कहते हैं। ये कन्वर्जन था टू ब्रोमोप्रोपेन से वन ब्रोमोप्रोपेन का। मुझे उम्मीद है आपको ये कन्वर्जन बहुत अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.